जय हिंद दोस्तों, इस वीडियो में आप कक्षा सात के गणित विषय का अभ्यास सात आई हल करना सीखेंगे। इस अभ्यास में आप टैक्स के बारे में जानेंगे। दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि सरकार जनता के विकास कार्यों पर जो पैसा खर्च करती है या सुरक्षा पर जो पैसा खर्च करती है, वो कहाँ से आता है? वो आम जनता का पैसा होता है। सरकार टैक्स वसूलती है और उसी टैक्स के पैसे से रेल, सड़क, बिजली, पानी इत्यादि की व्यवस्था सरकार आपको मुहैया कराती है। तो इस अभ्यास में हम इसी टैक्स के बारे में जानेंगे। तो आइए हम आपको बताते हैं टैक्स कितने तरह के होते हैं। टैक्स दो तरह के होते हैं, एक है डायरेक्ट टैक्स और दूसरा है इनडायरेक्ट टैक्स। आप समझ गए होंगे प्रत्यक्ष कर क्या है। ये सरकार द्वारा डायरेक्ट किसी व्यक्ति से लिया जाने वाला कर है, जैसे आयकर, संपत्ति कर, उपहार कर इत्यादि। अप्रत्यक्ष कर क्या है? ये डायरेक्ट जनता से नहीं लिया जाता है, ये इनडायरेक्ट रूप से किसी के माध्यम से सरकार जनता से लेती है, जैसे उत्पाद शुल्क, सेवा शुल्क, सीमा शुल्क इत्यादि। ये अप्रत्यक्ष कर हैं। दोस्तों, एक जुलाई सन 2017 को, एक जुलाई 2017, एक जुलाई सन 2017 को ये अप्रत्यक्ष कर इसको समाप्त कर दिया गया और इसकी जगह पर लाया गया वस्तु एवं सेवा कर। वस्तु एवं सेवा कर, सेवा कर, जिसको शॉर्टकट में कहते हैं GST। GST, goods, G double O D S, goods and service tax. तो इसको समाप्त कर दिया गया किस तारीख को? 1 जुलाई सन 2017 को, और उसकी जगह पर क्या लाया गया? जीएसटी। अब जीएसटी में क्या होता है कि अलग-अलग वस्तुओं पर अलग-अलग दर से टैक्स लिया जाता है। इसमें पांच कैटेगरी है, जैसे कुछ वस्तुओं पर जीरो प्रतिशत का टैक्स लगता है, यानी टैक्स फ्री है। कुछ पे पाँच प्रतिशत का टैक्स लगता है, कुछ वस्तुओं पे बारह प्रतिशत का टैक्स लगता है, कुछ पे अट्ठारह प्रतिशत का टैक्स लगता है और कुछ पे अट्ठाईस प्रतिशत का टैक्स लगता है। तो सर्वाधिक कौन है? अट्ठाईस प्रतिशत। ज़्यादा से ज़्यादा किसी वस्तु पर अट्ठाईस प्रतिशत टैक्स लग सकता है। अब इसमें कुछ अपवाद भी हैं, तो अपवाद को छोड़ करके बाकी सभी वस्तुओं पर किसी पर जीरो परसेंट का टैक्स लिया जाता है, किसी पर पाँच प्रतिशत का टैक्स लिया जाता है, किसी पर बारह प्रतिशत, किसी पर अट्ठारह प्रतिशत और किसी पर अट्ठाईस प्रतिशत। तो दोस्तों, आप समझ गए होंगे कि अप्रत्यक्ष जो कर था उसको समाप्त करके उसकी जगह पर जीएसटी लाया गया है और डायरेक्ट जो कर हैं ये वाले कर अभी भी लिए जा रहे हैं। यानी अब क्या कर लिया जाता है, ये वाले कर डायरेक्ट कर और जीएसटी लिया जाता है। अब आइए दोस्तों, हम आपको आयकर के बारे में बताते हैं, क्योंकि इस अभ्यास में आपको आयकर से संबंधित प्रश्नों को हल करना है। तो आयकर जो है एक तरह का प्रत्यक्ष कर है। अब आइए देखते हैं कि आयकर क्या है, यानी इनकम टैक्स क्या है। आमदनी पर भी सरकार टैक्स लेती है। अब जिसकी जिस तरह से आमदनी होती है उसे उसी हिसाब से टैक्स देना पड़ता है। जैसे इसमें छूट दी गई है, अगर आप ढाई लाख रुपए तक कमाते हैं, पहला जो कंडीशन है ढाई लाख रुपए तक कमाते हैं तो आपको टैक्स नहीं देना है। साल भर में अगर आप ढाई लाख रुपया कमाएंगे तो आपका टैक्स फ्री होगा, यानी जीरो प्रतिशत आपको टैक्स देना होगा। दूसरा जो कंडीशन है, ढाई लाख से ऊपर की जो आपकी कमाई होगी पाँच लाख रुपए तक, ढाई लाख रुपए से पाँच लाख रुपए तक, इस पर जो है पाँच प्रतिशत का टैक्स सरकार को देना होगा। तीसरा क्या है, तीसरा कंडीशन है, अगर आपकी कमाई पाँच लाख रुपए से ऊपर है दस लाख रुपए तक, पाँच लाख रुपए से दस लाख रुपए तक, तो इस पर आपको बीस प्रतिशत का टैक्स देना पड़ेगा। और उसके ऊपर चौथा जो है, चौथा दस लाख रुपए के ऊपर, अब दस लाख रुपए के ऊपर चाहे जितना आप कमाएं तो उस पर आपको तीस प्रतिशत का टैक्स देना होगा। तो ये चार कैटेगरी है, यानी ढाई लाख रुपए तक अगर आप कमाते हैं तो आपको टैक्स नहीं देना पड़ेगा, और ढाई लाख रुपए से ऊपर पाँच लाख रुपए तक आपको पाँच प्रतिशत का टैक्स देना होगा। तीसरा है, अगर आप पाँच लाख रुपए से दस लाख रुपए तक कमाते हैं तो बीस परसेंट का टैक्स देना होगा। चौथा है, दस लाख रुपए से ऊपर अगर आप कमाते हैं तो उस पर तीस परसेंट का टैक्स देना पड़ेगा। अब आइए इसे और बढ़िया से हम समझ लेते हैं। जैसे कोई आदमी है, वो एक साल में सोलह लाख रुपया कमाता है, सोलह लाख रुपये कमाता है, ये प्रति वर्ष सोलह लाख रुपए प्रति वर्ष। यहाँ जो हमने बताया है ये आंकड़ा, ये प्रति वर्ष का है, प्रति वर्ष। अगर इतनी इतनी कमाई प्रति वर्ष में है तो आपको इस हिसाब से टैक्स देना पड़ेगा। अब कोई व्यक्ति सोलह लाख रुपए एक साल में कमाता है, अब उसे जो टैक्स देना पड़ेगा वो कितना होगा? देखिए, इसका ढाई लाख रुपया जो निकाल देंगे शुरुआत में, उस पर टैक्स इसको नहीं देना पड़ेगा। और ढाई लाख से पाँच लाख रुपए तक कितना हो गया? ढाई लाख रुपया ये भी हो जाएगा। इस पर कितना परसेंट टैक्स लगेगा? पाँच परसेंट।
अब उसके ऊपर पाँच लाख से दस लाख रुपए तक कितना रुपया हो जाएगा? पाँच लाख रुपया हो जाएगा। पाँच लाख रुपए पर इसको देना है बीस परसेंट का टैक्स। अब पाँच लाख रुपए से दस लाख रुपए तक पाँच लाख रुपया हुआ था उस बीच में। अब आइए दस लाख रुपए से ऊपर, तो दस लाख रुपए से ऊपर इसके पास कितना रुपया बचा? छः लाख रुपया। इस पर इसको देना पड़ेगा तीस प्रतिशत का टैक्स। तो ढाई लाख रुपए पर इसका जीरो परसेंट टैक्स लगा है। ढाई लाख रुपए पर पाँच परसेंट के हिसाब से टैक्स देगा और पाँच लाख रुपए पर बीस परसेंट का टैक्स देगा। बाकी के छः लाख रुपए पर तीस प्रतिशत का टैक्स देगा। अब जोड़िए उसके सोलह लाख रुपए पूरे हो जाएंगे। ढाई और ढाई पाँच, पाँच पाँच दस और छः सोलह लाख रुपए। इस तरह से आपको टैक्स की गणना करनी पड़ेगी। तो आपके समझ में आ गया होगा कि किस तरह से आयकर की गणना की जाती है। अब आइए दोस्तों हम अभ्यास को शुरू करते हैं। अभ्यास सात आई का पहला प्रश्न है, वर्तमान में कर मुक्त आय की सीमा क्या है? यानी आयकर पर कितने रुपए की छूट है, कितने रुपए की कमाई आपकी अगर है तो उस पर आपको टैक्स नहीं देना है। एक वर्ष में अगर आपकी ढाई लाख रुपए की कमाई है तो आपको टैक्स नहीं देना है। तो कर मुक्त आय की सीमा है ढाई लाख रुपए प्रति वर्ष। दो लाख पचास हजार रुपये, दो लाख पचास हजार रुपये प्रति वर्ष। यानी एक वर्ष में आपकी कमाई अगर ढाई लाख रुपए है तो उस पर आपको टैक्स नहीं देना पड़ेगा। उसके ऊपर की जो कमाई होगी उस पर आपको कैटेगरी के हिसाब से टैक्स देना पड़ेगा, जो हमने आपको पहले बता दिया है। दूसरा प्रश्न है, केशव की मासिक आय यानी महीने की आय बीस हजार रुपये है, बताइए केशव की वार्षिक आय कर योग्य है कि नहीं? तो केशव की मासिक आय यानी एक महीने में वो कितना कमाता है, मासिक आय बीस हजार रुपये, तो केशव की वार्षिक आय कितनी होगी? वार्षिक आय एक वर्ष में बारह माह होते हैं तो बारह से गुणा कर देंगे बीस हजार में, तो हो जाएगा बारह दूना चौबीस, दो लाख चालीस हजार, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, तो दो लाख चालीस हजार रुपये। केशव की जो वार्षिक आय है वो दो लाख चालीस हजार रुपये है, जबकि टैक्स जो लगता है, आयकर जो लगता है वो ढाई लाख रुपए के ऊपर की कमाई वालों पर लगता है। तो दो लाख चालीस हजार रुपये अगर इनकी कमाई एक वर्ष में है तो इस पर टैक्स नहीं लगेगा। तो यहाँ पे लिखेंगे कर योग्य आय नहीं है, कर योग्य आय यानी आमदनी नहीं है।
तो ये आप लिख देंगे। अब आइए अगला प्रश्न। तीसरा प्रश्न है, श्याम के पिता की वार्षिक आय तीन लाख साठ हजार रुपये है। यदि ढाई लाख रुपए तक की आय कर मुक्त है तो पाँच प्रतिशत की दर से उसे कितना आयकर देना होगा? तो चलिए यहाँ पे लिखते हैं, वार्षिक आय, श्याम के पिता की वार्षिक आय, वार्षिक आय कितनी है? बराबर है तीन लाख साठ हजार इतना रुपया। कर मुक्त आय कितना है, यानी इस पर टैक्स नहीं लगेगा, कर मुक्त आय दो लाख पचास हजार रुपये। तो कर योग्य आय जिस पर टैक्स लगेगा, कर योग्य आय तो तीन लाख साठ हजार रुपये में दो लाख पचास हजार रुपया घटा दीजिए, तो तीन लाख साठ हजार रुपये में घटाएंगे दो लाख पचास हजार तो आएगा एक लाख दस हजार रुपये, एक लाख दस हजार रुपये। इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, इतना रुपये पर उसे टैक्स देना होगा। देखिए ढाई लाख रुपए पर टैक्स नहीं देना है, और टोटल जो वार्षिक कमाई थी तीन लाख साठ हजार रुपये थी, तो किस पर टैक्स देना है? तीन लाख साठ हजार रुपये में से ढाई लाख रुपया घटा देंगे, जिस पर टैक्स नहीं देना उसको घटा देंगे तो कितना आएगा? एक लाख दस हजार रुपये आएगा। अब इसी पर टैक्स देना है, पाँच प्रतिशत की दर से टैक्स देना है। तो यहाँ पे लिखेंगे आयकर की राशि, आयकर की राशि। तो एक लाख दस हजार रुपये पर इसका जो है पाँच प्रतिशत, तो एक लाख दस हजार गुणे पाँच गुणे एक बटे सौ, प्रतिशत हटाएंगे एक बटे सौ लाएंगे, का को हटाएंगे गुणा का चिन्ह आएगा। अब ये दोनों जीरो इससे कट गए, क्या बचा? एक एक जीरो जीरो, ग्यारह सौ गुणे पाँच तो हो जाएगा पचपन सौ। इतना रुपया उसको टैक्स देना पड़ेगा, यानी आयकर जो देना होगा वो राशि क्या है? पचपन सौ रुपये। चौथा प्रश्न है, जीएसटी से आप क्या समझते हैं? हमने शुरू में ही आपको जीएसटी के बारे में समझा दिया है, लेकिन आपको इसको किताब में देख करके उत्तर में लिख देना है। क्या लिखना है? देखिए, एक जुलाई सन 2017 को पूर्ववर्ती अप्रत्यक्ष कर जैसे उत्पाद कर, सेवा कर तथा राज्यों द्वारा लगाए गए बिक्री कर को समाप्त करके केंद्र सरकार द्वारा एक नए अप्रत्यक्ष कर जिसे GST goods and service tax के नाम से जाना जाता है, लागू किया। यानी अप्रत्यक्ष करों को समाप्त करके एक नया टैक्स, ये भी अप्रत्यक्ष टैक्स है, इसको लागू किया जिसे जीएसटी कहते हैं, जिसकी दर विभिन्न वस्तुओं पर क्रम से ये अलग-अलग वस्तुओं पर पाँच परसेंट, बारह परसेंट, अट्ठारह परसेंट तथा अट्ठाईस प्रतिशत है। इन दरों को केंद्र सरकार समय-समय पर पुनरीक्षण करती रहती है। तो यह है चौथे प्रश्न का उत्तर। अब आइए दोस्तों अगला प्रश्न। पांचवा प्रश्न है, एक जोड़ी सैंडल का मूल्य एक हजार रुपये है, यदि उस पर 18% की दर से जीएसटी देना पड़ता है तो सैंडल खरीदने पर ग्राहक को कुल कितने रुपए देना पड़ेगा? एक हजार रुपये सैंडल का मूल्य है, 18% इस पर जीएसटी देना है, तो कुल कितना मूल्य इस पर देना पड़ेगा? तो जीएसटी देना पड़ेगा और जो उसका मूल्य है वो भी देना पड़ेगा। तो चलिए हम यहाँ पे लिखते हैं, सैंडल का मूल्य, सैंडल का मूल्य, सैंडल का मूल्य बराबर एक हजार रुपया, जीएसटी की दर, जीएसटी की दर बराबर है अट्ठारह प्रतिशत। तो जीएसटी की राशि निकालते हैं, जीएसटी की राशि यानी कितना रुपया जीएसटी देना पड़ेगा, एक हजार रुपये का अट्ठारह प्रतिशत, इसी पर जीएसटी लग रहा है, एक हजार रुपये का अट्ठारह प्रतिशत, तो एक हजार रुपया गुणे का का मतलब गुणे अट्ठारह गुणे एक बटे सौ, प्रतिशत का चिन्ह हटाएँगे, एक बटे सौ लाएँगे। ये दोनों जीरो इन दोनों जीरो से कट गए, तो क्या आएगा, दस गुणे अट्ठारह बराबर एक सौ अस्सी रुपया। सैंडल पर एक सौ अस्सी रुपये का जीएसटी देना पड़ेगा, यानी उस सैंडल को खरीदने के लिए कुल कितना रुपया देना पड़ेगा, तो कुल देना पड़ेगा, कुल देना पड़ेगा बराबर सैंडल का मूल्य एक हजार रुपया तो देना ही देना है, प्लस ये जीएसटी भी देना पड़ेगा एक सौ अस्सी रुपया। अब जोड़ेंगे दोनों को कितना आएगा? एक हज़ार एक सौ अस्सी, एक हज़ार एक सौ अस्सी रुपया। तो ये आपका उत्तर है। अब आइए अगला क्वेश्चन। छठा प्रश्न है, प्रतिभा एक मेज चौबीस हजार रुपये में खरीदती है जिसमें बारह प्रतिशत जीएसटी भी सम्मिलित है, यानी इस मूल्य में जीएसटी भी शामिल है। मेज का अंकित मूल्य ज्ञात कीजिए। देखिए ये जो मूल्य है ये प्रतिभा के लिए क्रय मूल्य है, लेकिन इस दुकानदार के लिए विक्रय मूल्य है। तो हम दुकानदार के हिसाब से प्रश्न को लगाएंगे। तो दुकानदार के लिए ये क्या होगा? विक्रय मूल्य। तो विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य मेज का विक्रय मूल्य कितना है? चौबीस हजार रुपये। जीएसटी कितना परसेंट लग रहा है? बारह परसेंट। जीएसटी की दर, जीएसटी की दर बारह प्रतिशत। जीएसटी किस पर लगता है? अंकित मूल्य पर लगेगा जीएसटी, यानी उस पर जो छपा हुआ मूल्य होगा उस पर लगेगा। चौबीस हजार रुपया ये तो विक्रय मूल्य है, लेकिन उस पर कितना रुपया लिखा हुआ है वो होगा अंकित मूल्य। तो माना, माना अंकित मूल्य, हमें यही निकालना है, माना अंकित मूल्य यक्स रुपया है, इसी पर बारह परसेंट का जीएसटी लगता है, तब उसे चौबीस हजार रुपये में बेचा जाता है। अब चलिए हम इस पर जीएसटी जो लगेगा उस राशि को निकालते हैं। तो जीएसटी की राशि, जीएसटी की राशि यक्स का बारह प्रतिशत, यक्स का बारह प्रतिशत, अंकित मूल्य का बारह परसेंट जीएसटी देना पड़ रहा है, तो यक्स का बारह परसेंट, तो यक्स गुणे बारह भागे सौ हो जाएगा। इसको हटाएंगे, एक बटा सौ लाएंगे तो बारह बटे सौ हो जाएगा। अब चलिए यहाँ पे कट रहा है, चार तियाएँ बारह और चार पच्चीस सहीम सौ, तो आएगा थ्री एक्स बटे पच्चीस, थ्री एक्स बटे पच्चीस रुपया। अब आइए हम यहाँ पे लिखते हैं विक्रय मूल्य, मूल्य मेज का विक्रय मूल्य बराबर क्या होगा? अंकित मूल्य, अंकित मूल्य प्लस जीएसटी जीएसटी। भाई हमें पता है मेज कितने रुपए में बेचा जाएगा, जो उसका अंकित मूल्य होगा उसमें जीएसटी को जोड़ दिया जाएगा, उसी मूल्य में बेच लिया जाएगा। तो विक्रय मूल्य बराबर क्या होगा, अंकित मूल्य प्लस जीएसटी। अब चलिए यहाँ पे मान रखते हैं, विक्रय मूल्य कितना दिया गया है, चौबीस हज़ार रुपये, चौबीस हज़ार रुपये बराबर अंकित मूल्य कितना है, एक्स है, हमने माना है एक्स प्लस जीएसटी कितना आया है, तीन यक्स बटे पच्चीस, तीन यक्स बटे पच्चीस। अब चलिए इसको हम यहाँ पे हल करते हैं, तो चौबीस हज़ार बराबर यक्स प्लस तीन यक्स बटे पच्चीस, इसका बटा एक कर लें। अब दाएं पक्ष में देखिए, यहाँ लासा लेंगे हरों का तो पच्चीस आएगा, हो जाएगा पच्चीस एक्स प्लस तीन एक्स और बराबर के इधर चौबीस हज़ार। अब पच्चीस और तीन अट्ठाईस एक्स हो जाएगा उधर, तो चौबीस हज़ार बराबर अट्ठाईस एक्स बटे पच्चीस, इसका बटा एक करके कैंची गुणा करेंगे तो अट्ठाईस यक्स इक्कम अट्ठाईस यक्स, अट्ठाईस एक्स बराबर पच्चीस गुणे चौबीस हज़ार, पच्चीस गुणे चौबीस हज़ार। तो यक्स बराबर क्या होगा, यक्स बराबर होगा पच्चीस गुणे चौबीस हज़ार भागे अट्ठाईस। अब पच्चीस और चौबीस हज़ार का गुणा करेंगे, उसके बाद अट्ठाईस से भाग करेंगे तो यक्स बराबर कितना आएगा, तो यक्स बराबर आएगा इक्कीस हज़ार चार सौ अट्ठाईस दशमलव पाँच सात इतना रुपया। ये आपका उत्तर है। यक्स हमने क्या माना था, अंकित मूल्य, और हमें क्या निकालना था, अंकित मूल्य ही निकालना था। तो अंकित मूल्य कितना आया, इक्कीस हज़ार चार सौ अट्ठाईस दशमलव पाँच सात। पच्चीस को चौबीस हज़ार से गुणा करेंगे जो आएगा, उसके बाद उसको अट्ठाईस से भाग करेंगे तो इतना आपका प्राप्त होगा। अब आइए अगला प्रश्न, सातवां प्रश्न है और यह इस अभ्यास का आखिरी प्रश्न है। विशाल ने अपने जन्मदिन पर अपने बीस मित्रों को होटल में भोजन पर आमंत्रित किया। भोजन पर पाँच हज़ार रुपये खर्च हुआ। इसके अतिरिक्त अट्ठारह प्रतिशत जीएसटी भी चुकाना पड़ा। विशाल को अपने प्रत्येक मित्र के लिए भोजन पर कितना व्यय करना पड़ा? तो बीस मित्रों के लिए भोजन पर व्यय, बीस मित्रों, बीस मित्रों के लिए भोजन पर व्यय, भोजन पर व्यय पाँच हजार रुपये है। इतना रुपया भोजन पर खर्च करता है बीस मित्रों के ऊपर। अब इसके अलावा अट्ठारह परसेंट जीएसटी भी भरता है। तो जीएसटी की राशि, जीएसटी की राशि पाँच हजार का अट्ठारह प्रतिशत जीएसटी भरता है, तो पाँच हजार का अट्ठारह प्रतिशत अब निकालेंगे तो पाँच हजार का का मतलब गुणा अट्ठारह गुणे एक बटे सौ, ये दोनों जीरो इन दोनों जीरो से कट गए, क्या बचा पचास गुणे अट्ठारह, अट्ठारह पंजे नब्बे और एक जीरो ये वाला, तो नौ सौ रुपये जीएसटी भरता है। तो इस तरह से बीस मित्रों के बीस मित्रों के भोजन पर कुल खर्च, मित्रों के भोजन पर कुल खर्च इतना तो सिर्फ भोजन पे खर्च करता है, जब जीएसटी भरता है तो वो भी इसमें शामिल कर देंगे, यानी कुल कितना खर्च करता है पाँच हजार रुपये प्लस नौ सौ रुपये। अब जोड़ेंगे तो पाँच हजार नौ सौ रुपये बराबर पाँच हजार नौ सौ रुपये। तो बीस मित्रों के लिए भोजन पर कुल कितना खर्च करता है पाँच हजार नौ सौ, इसमें जीएसटी भी शामिल है। अब कह रहा है प्रत्येक मित्र के लिए भोजन पर कितना व्यय करता है, तो प्रत्येक मित्र, प्रत्येक मित्र के लिए भोजन पर खर्च, भोजन पर खर्च कुल कितना खर्च करता है पाँच हजार नौ सौ, इतना रुपया। अब बीस मित्रों में इसे डिवाइड करता है तो बीस से आप भाग कर दीजिए, बस प्रत्येक मित्र के लिए भोजन पर कितना खर्च करता है निकल जाएगा। ये जीरो इससे कटा, पाँच सौ नब्बे भागे दो बचा, पाँच सौ नब्बे भागे दो, तो भाग करेंगे दो दूना चार, यहाँ बचा एक, दो नवैया अट्ठारह हो जाएगा, एक बचा दो पंजे दस हो जाएगा, तो दो सौ पंचानवे रुपया, इतना रुपया प्रत्येक मित्र पर वो खर्च करता है। इसी प्रश्न के साथ दोस्तों ये अभ्यास खत्म होता है। हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। कहते हैं जय हिंद, जय भारत।